Hello students, आज के टॉपिक में हम लोग 9th chapter को continue करते वे Reduction of the General Equation of Second Degree में Canonical Form के बारे में डिस्कस करेंगे Canonical Form यह वहित रूप क्या होता इस नमिकरण का यह तित्वीक आद के पद पूर्ण वर्ग हो तो जो General Equation होता उसका Reduction कैसे करते हैं देखिए Capital A, B, C क्या होते हैं हम लोगोंने Determinant D पढ़ा था इसमें Capital A, B, C क्या थे Small A का Co-Factor Capital A Small B का Co-Factor Capital B And Small C का Co-Factor Capital C यदि यह तीनों Co-Factor 0 हो तब X, Y, Z Small F, X, Y, Z यानि द्वीगात के पद क्या बनाते हैं एक Complete Square बनाते हैं तो देखिए द्वीगात के पद कौन से हुए 1, 2, 3, 4, 5, 6 तक क्या जितनी भी टम्स हैं यह 6 टम्स यह क्या हैं? द्वीगात की है, 2nd degree की है और यह 1st degree, 1st degree, 1st degree और यह 0 degree कहने का मतलब है कि जो अपने पास General Equation of 2nd degree है इसमें 1st 6 टम्स जो की 2nd, आपने पास order की है square terms है यह क्या बनाती है? पून्वर्ग बनाती है पून्वर्ग बनाती है तो यह पून्वर्ग क्या बना? रूट AX, प्लस रूट BY, प्लस रूट CZ का ओल स्कौर, प्लस 2UX, प्लस 2VY, प्लस 2WZ प्लस का D equal to 0 इसको हमने दिया equation number 1 और यह complete square यह पून्वर्ग का बनता है जब यह तीनों co-factor 0 होते हैं अब इसमें तो अलग-लग case discuss करेंगे क्योंकि दो अलग-लग concord निकलते हैं जब पून्वर्ग बनता है तो case first यदि capital ABC, capital FGH यानि यह सारे co-factor 0 हो ABC, FGH और FU और GV और HW इन तीनों के मान बराबर हो FU, F क्या होता है F होता 2YZ का coefficient इसी तरह U क्या है 2X का coefficient G क्या है G क्या है 2ZX का coefficient इसके साथ V क्या है 2Y का coefficient H क्या है 2XY का coefficient और W क्या है 2Z का coefficient तो FU equal to GV equal to HW यह तीनों equal हो इस condition में U upon root A equal to v upon root b equal to w upon root c equal to k1 मान लेते हैं हम लोग यह assume करते हैं कि इसकी value k1 है तो जो equation number 1 है इसको हम लोग इस form में रख सकते हैं root ax plus root by plus root cz का all square plus 2k1 times plus 2k1 times यह 2 किस में से कमल लिया है इन तीनो terms में से 2k1 times root ax plus root by plus root cz plus का last term क्या था d इस form में इसको हम रखेंगे equation number first को इसको हम ने दिया equation number second यह समिक्रण जो है अभी हम लोगों ने equation number two निकाला है यह equation किसको शो करता है समांतर समतल यूग्म को शो करता है समांतर समतल यूग्म को पेर को शो करता है case second यदि capital a b c f g s तो 0 है यह co factor तो सारे 0 है but fu और gv का मांद equal नहीं है उसमें equal था इसमें equal नहीं है इस case में u upon root a not equal to v upon root b इसने जो equation number first था उसको इस form में रखा जा सकता है root x plus root by plus root c z plus का mu यहां क्या है plus का mu का whole square equal to हम लोगों को इस form में रखना है 2x mu root a minus u 2y mu root b minus v 2z mu root c minus w plus mu square minus d equal to 0 इसको हमने दिया equation number 3 अब देखिये यह mu जो आया हम लोगों इसमें add किया है नया time क्योंकि equation में तो नहीं था given equation में यह second degree में कोई mu time नहीं था हमारे पास यह जो हम लोगों यहां add किया है mu time को इसको हम लोगों को value निकालना पड़ेगा इसको solve करना पड़ेगा तो इसको solve करने के लिए हम लोग mu को इस प्रकार से choose करते हैं कि यह जो सम्तल हैं यह दौनों 0 मतलब कौन सा इसको हम लोगों ने capital U assume किया है root ax plus root by plus root cz plus mu इसको हम लोगों ने u assume किया equation number 4 दे दिया और यह जो अपने पास right hand side में जो term है इसको हम लोगों ने assume किया capital V तो यह मारे पास आगई capital V यह जो term है इसको हमने दे दिया capital V equal to 0 अब देखिए यदि दो plane आपस में perpendicular हूँ तो mu equal to u root a plus v root b plus w root c upon a b c इससे हम लोगों की value आ जाती है इसको equation number 6 दे दिया है अब यदि u equal to 0 और v equal to 0 यह दो plane के नए निर्देशी समतल x equal to 0 y equal to 0 ले लिया जाए तो x equal to क्या बनेगा u upon under the root a plus b plus c और y बराबर क्या बनेगा v upon 2 और under the root root में term कौन सी आ गई इनका whole square है यह mu root a minus u फिर क्या जाएगा summation है तो mu root b minus v mu root c minus w का whole square है यह अपने पास क्या था y x और y की यह values है equation number 7 equation number 3 खा जो canonical form आएगा वो इस form में convert हो जाएगा जब x और y आपने assume कर लिए है तो a plus b plus c x square equal to 2 under the root summation of mu root a minus u का whole square times y या x square equal to k2 y जहां k2 की value क्या हो गई k2 की value आगे अपने पास 2 के साथ जो यह root है इसको हम divide कर दें किस से a plus b plus c से और इसकी जगे हम लोगों ने क्या put किया k2 की है तो x square equal to k2 y जहां k2 की यह value है यह जो अपने पास concord आएगा यह concord क्या आएगा parabolic cylinder आएगा यह parabolic cylinder को show कर रहा है परवलाई के बेलन को बताता है तो जब अपने पास dhvigat ke pad pund work बनाते हैं तो 2 case होते हैं एक तो समांतर समतल यूग में बनता है और एक अपने पास क्या बनता है parabolic cylinder बनता है इसको और clear करने के लिए हम लोग example लेते हैं reduce the equation in canonical form आपको एक equation दिये उसको canonical form में convert करना है तो equation के अपने पास 4x square plus 9y square plus 36z square minus 36yz plus 24zx minus 12xy minus 10x plus 15y minus 30z plus 6 equal to 0 इसको हम क्या करेंगे general equation of second degree से compare करेंगे general equation of second degree से compare करेंगे तो ax square तो a की value 4 plus by square तो b की value 9 plus cz square तो c की value 36 फिर क्या होता है plus 2fyz तो y2yz का coefficient minus 18f हो गया 2zx तो 2zx का coefficient 12z हो गया plus 2xy 2xy का coefficient h minus 6 हो गया plus 2ux तो 2x का coefficient minus 5u हो गया 2vy तो 2 तो यहां सोचिए कि 2 से हमने multiply किया और 2 से divide किया तो अपने पास 2y का coefficient क्या बन गया 15 by 2 तो v की value होगी 15 by 2 2z 2z का coefficient minus 15 और d equal to 6 तो हम लोगों ने क्या किया जो अपने पास question दिया था उस question को हम लोगों ने general equation of second degree से compare किया compare करने के बाग small a b c f g h u v w d की values निकाली अब देखिए capital d निकालना जरूरी नहीं है वैसे इस question में केवल इसी लिए कि आपको एक co factor याद रहें a h g h b f g f c यह होता determinant d इसमें value put कर दी हम लोगों ने यहां से a h g की h b f की और g f c की अभी हम लोगों ने जो values निकाली थी वहां से हम लोगों ने determinant में value put कर दी अब capital a क्या होता small a का co factor क्या होता b c minus f square तो देखिए b c minus f square करेंगे तो कितना आ गया 0 इसी तरह capital b क्या हो जाएगा small b का co factor capital b तो a c minus g square तो क्या बन गया 144 minus 124 यह भी 0 144 यह भी 0 हो गया इसी तरह हम लोग capital c calculate करेंगे capital c होगा small c का co factor a b minus h square तो यह भी 0 आ गया जब a b c तीनों 0 है इसका मतलद भी गात के पद्ध है वो point work बनाएंगे complete square बनाएंगे complete square बनाएंगे तो complete square हम लोग बना ले complete square बनाते है equation में तो क्या बनता है 2x minus 3y plus 6z अब यह कैसे पता लगेगा आपको आपको क्या करना है कि जो equation दिया हुआ है उस equation को check करना है उस equation को जो question में जो equation आपके पास उसको देखिए आप वो equation क्या था 4x square plus 9y square plus 36z square minus 36yz plus 24zx minus 12xy तो आप देखिए yy minus 36yz और minus 12xy इसमें common कौन है variable y इसका मुदब y negative लेना है बस इतना ही पता करना था बागी all square बन जाएगा तो all square क्या बना आपने पास 2x minus 3y और plus का 6z का all square minus का 10x plus 15y minus का 30z plus 6 equal to 0 तो कहने का मादब first 6 term जो है उसने all square बना ले नेगेटिव साइन y के साथ था इसलिए y के साथ लगा दिया अब देखें f u की value कितनी होगे 90 z v की value भी 90 इसका मुदा f u minus z v is 0 इसका मुदा case number first आगया ये अपने पास जब ये दौनों equal नहीं होते हैं तब तो case number second बनता है parabolic cylinder अब जब अपने पास दौनों से में दौनों equal आगये तो अपने पास क्या बनेगा समांतर समतल यूग में बनेगा यहां से पैचान हो जाती है जब ये भी सी तीनों 0 आते हैं तो हम लोग समझ जाते हैं कि दो concord है हमारे पास यहां से choice हो गई या तो समांतर समतल यूग में बनेगा या parabolic cylinder बनेगा अब यह देखना है कि इन में से कौन सा बनेगा तो इसका पता करने के लिए हम लोग f u औ में इसमें से क्या कॉमना रहा माइनस 5 माइनस 5 कॉमन ले लिया तो क्या बनाए यहां 2x माइनस का 3y यह प्लस हो जाएगा प्लस का 6z क्यूंकि माइनस 5 कॉमन लिया प्लस का 6 इकोल दो 0 अब देखिए इसको complete whole square बनाना चाहते हैं लोग तो कैसे बनाएंगे 2x माइनस 3y प् plus b square तो अब देखिए यह a square रहा माइनस का 2 तो यह 2 से multiply किया डिवाइट कर दिया b तो अपने पास b क्या बन जाएगा इसकी जग़ 5 तो है हमारे पास a square जब यह है तो b क्या बनेगा b बनेगा 5 by 2 तो 5 by 2 इसका हम लोगों ने 2 से multiply किया 2 से डिवाइट कर दिया तो 5 by 2 हो ग जाएगा तो देखिए 5 by 2 को हम लोगों ने left side भी आड़ कर दिया और right side भी आड़ कर दिया और यह जो 6 की जो plus term थी यह right hand side में जाके minus हो गया तो यहाँ देखिए कितना बना 25 upon 4 minus 6 LCM आ गया 2 sorry LCM आ गया 4 तो 25 minus 24 यानि 1 upon 2 का 1 upon 4 कम दो 1 upon 2 का whole square अब यहाँ पे जो अपनी left hand side of whole square किसकी बन गई? a minus b यानि 2x minus 3y plus 6z minus 5 by 2 का whole square दौनों side square अटा दे तो 2x minus 3y plus 6z minus 5 by 2 equal to plus minus 1 by 2 यह जो अपने पास कोनिक आया है समांतर समतल योग्म को शो करता है यह क्या हो गया दिया गया समीकरण जो है इसकी canonical form कहलाती है यह concord है यह इस form में पैचान होती है इस concord की equation से कि अपने पास concord क्या निकाला हम लोगों अब हम लोग example number 2 लेते हैं एक concord हम लोग discuss कर चुके दूसरा concord discuss करेंगे तो यह देखिए general equation दिया हुआ second degree का आब इस equation को देखके और compare करते हैं compare करके small a b c f g h u v w d की value निकालते हैं तो सबसे पहले हम लोगों को किसकी value निकालनी है capital a b c की तो capital a value निकालनी b c minus f square 0 i capital b a c minus g square यह भी 0 आ रहा है capital c a b minus h square यह भी 0 आ रहा है जब यह तीनों 0 हो जाते हैं तो द्वीगाद के पद पून्वर्ग बनाते हैं तो देखें द्वीगाद के पद चेक करें इस equation को चेक करते हैं तो देखें 6x का whole square 2y का यह z का minus का 4yz इसमे negative sign है अब negative sign किसका पता लगाना है minus का 12z इन दोनों में common क्या है variable z z इसका अंतर z negative होगा z negative होगा तो क्या लिखेंगे 6x plus 2y minus का z का whole square प्लस का 4x plus 16y minus 26z minus का 3 equal to 0 यह अपने पास equation number 1 अब FU और GV की value निकालें तो FU और GV की value डिफरेंस निकाल के देखा तो आए minus 4 plus 48 तो यह क्या आगया 44 इसको उन्दो 0 नहीं है और यदि 0 नहीं है तो समांतर सम्तल यूग में तो नहीं बनेगा नहीं बनेगा क्योंकि यह आपने देखा था कि FU और GV की value बराबर आई तो समांतर सम्तल यूग बना था इसमें नहीं बनेगा इसमें क्या बनेगा परवलेक बेलन बनेगा अब जो परवलेक बेलन का जो प्रोसेजर था case number second अभी हम लोगों ने जो discuss किया था उसी case को हम लोग यहां apply करेंगे तो equation number जो given equation है यह वाली whole square वाली first number की इस equation को हम लोग इस form में लिख सकते हैं 6x plus 2y minus z plus mu का whole square प्रोसेजर में यही था equal to क्या था 2x तो हम 2 को अंदर ले गए 2x के साथ क्या था mu root a 2 2 is a 4 x जो 2x था उसमें से 2 हम लोगों ने bracket में ले लिया इसी तरह 2y में से 2 bracket में ले ले लेते हैं तो क्या बन जाएगा 2b तो कितना बन जाएगा आपने पास 2 root b mu root a था तो mu root b आएगी second time तो mu root b root b कितना 2 2 से multiply होगा तो 4 mu minus का क्या था v v से देखते है v की value कितनी 8 1 2 2 y वाला 2 हम लोगों ने bracket में ले लिया तो minus 16 इसी तरह mu root c root c is 1 तो कितना आजाएगा 2 mu और अपने पास क्या था minus का w minus का w कितना था minus का 30 26 अब क्या हुआ ये तो plus हो गया और ये अपने पास minus हो गया क्यूं क्यूंके हमारे पास यहा तो sine plus ही रहेगा इसकी वज़े से ये अपने पास sine क्या हो गया था plus हो गया तो और ये पहले वाला sine क्या रह ता minus रह जाएगा क्यילו क्यूंकि अपने पास z के साथ क्या आँำ क्या था minus sine आ रहा है अब इनसे हम plane बनाएंगे अब मु की value निकाल लिया हमारी problem है कि जो अपने पास equation number 2 आई है इसको किस तरे solve किया जाए कि मु की value आजए तो मु को इस प्रकार चूज करें कि ये जो समतल है पहले वाला कौन सा 6s plus 2y minus z plus mu equal to 0 ये 0 हो जाए और ये second वाले time है ये भी 0 हो जाए इनको दौनों को 0 कर लिया अब यदि ये दौनों जो अपने पास plane है ये perpendicular हो तो हम जानते हैं दो plane perpendicular होंगे तो क्या होंगे इनके direction questions या ratios का multiplication का सम 0 होता है कैसे a1 a2 plus b1 b2 plus c1 c2 equal to 0 या l1 l2 plus m1 m2 plus n1 n2 equal to 0 तो अब देखिए 6 times 12 mu minus 4 plus 2 times 4 mu minus 16 फिर minus का 1 times 26 minus 2 mu equal to 0 ठीक है तो ये हम लोगोंने perpendicular की condition काम में ले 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 अब perpendicular की condition काम में लेके हम लोगोंने mu की value कितनी निकाली 1 अब equation no.2 से value equation no.2 में value put कर दे mu की और इसको solve कर ले अपने पास ये equation आगया इस equation को क्या लिखा जा सकता 6 x plus 2 y minus z plus 1 अब देखिए x का coefficient क्या है 6 इसका square क्या होगा 36 y का coefficient 2 इसका square होगा 4 जर का coefficient minus 1 का square होगा 1 तो 36 plus 4 plus 1 कितना होगा root 41 root 41 का square करेंगे तो क्या 41 तो देखिए 41 से multiply कर दिया और 41 से divide कर दिया दूसरी साइट भी देखिए 8 x 12 y plus 24 z plus 4 इन में से हम लोगों ने किया किया 4 common ले लिया तो यहां 2 x minus 3 y plus 6 z plus 1 वहीं यहां पर काम करना जो यहां किया है वहीं दूसरी साइट भी यही काम करना जो हम लोगों यहां किया है denominator में अब देखिए x का coefficient 2 है तो 4 होगा square y का coefficient minus 3 तो 9 होगा जड़क coefficient 6 से 36 हो गया अब देखिए कितना बना 36 plus 4 40 49 14 root 49 is 7 तो देखिए क्या किया है हम लोगों ने आपने पास root 49 से उपर नीचे multiply किया है तो root 49 7 हो गया और यहां root 49 आई रहा है तो यह क्या बन गया 41 multiply by 6 x plus 2 y minus z plus 1 का whole square upon root 41 equal to 4 7 z 28 तो 2 x minus 3 y plus 6 z plus 1 upon 7 अब क्या करना है हम लोगों को नया plane चूज करना है तो क्या करना है कि इन planes को गुमा कर इस तरह चूज करना है हमें कि यह वाला part तो बन जाए x और यह वाला part बन जाए y देखें इसके नीचे मैंने x लिखा है यह रफ है इसी तरह इसके नीचे y रखा है केवल समझाने के परपस से लिखा गया है अब नीचे चूज कर रखा है हम लोगों ने देखें तो अब निर्देशी समतलों को गुमा कर इस प्रकार लें कि यह value भी 0 हो जाए यह value भी 0 हो जाए परिचेत का नाभी लंब जो है वो कितना है 28 upon 41 है तो यह अपने पास क्या आ गया second concord आ गया तो यदि ABC 0 आ जाते हैं तो हमारे पास दौनों के इस डिसक्स कर सकते हैं आप लोग कि F.E.G.V. की value बराबर है या नहीं है बराबर है तो समांतर समतल यूग में बनेगा और